Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. आज के सेशन में बीस एम सी की क्वेश्चंस है। यह प्रैक्टिस नंबर बारह है। जैसा कि bpsc tre_3 का जो एग्ज़ाम है इक्कीस तारीख को संपन्न है। अब लास्ट स्टेज आपका चल रहा है। पूरे शिद्दत के साथ अपनी कमियों को दूर करिए और निश्चिंत होकर एग्जाम देने जाइए। कोई प्रेशर नहीं, क्योंकि प्रेशर देने से जो क्वेश्चंस आता रहता है वो भी गलत हो जाते हैं। तो परिणाम की चिंता न करते हुए, जैसे कि भगवान कृष्ण ने कहा है कि कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, उसी सिद्धांत पर आप जाइए और जो भी होगा परिणाम अच्छा ही होगा। तो दोस्तों, डेली बेसिस में दो वीडियो आपको अपलोड कर रही हूँ और जब तक बीस जुलाई तक मैं ऐसे ही भी दो वीडियो अपलोड करूँगी, उसके बाद एक एक वीडियो आपको डेली बेसिस पे आएगा, जिस भी एग्जाम की Physical Education की आप तैयारी कर रहे हैं। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, अभ्यास करने के पश्चात निम्नलिखित प्रभाव पड़ते हैं। Which of the following effect occur after exercising. तो दोस्तों, जैसे कि हम अभ्यास करते हैं, अभ्यास करते समय जो हमारा हार्ट रेट होता है एक सौ अस्सी प्रति मिनट होता है और नॉर्मली बहत्तर होता है। लेकिन जब हम अभ्यस्त हो जाते हैं, अभ्यास करने के पश्चात हम डेली अभ्यस्त हो जाते हैं, तो हमारा जो हार्ट रेट होता है चालीस से पचास हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कि हमारा हृदय दर में कमी आती है और हृदय बड़ा व मजबूत हो जाता है। और जो हमारे श्वसन दर होती है प्रति मिनट वो बारह से बीस बार या सोलह से बीस बार होती है। लेकिन जब हम कोई एक्सरसाइज या अभ्यास करते हैं तो चालीस से पचास प्रति मिनट हो जाती है हमारा श्वसन दर। लेकिन जब हम अभ्यस्त हो जाते हैं तो आठ से दस बार प्रति मिनट हो जाती है। तो फेफड़ों का आकार भी बढ़ जाता है, तो ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभ्यास करने के पश्चात क्या क्या प्रभाव होते हैं कि हृदय बड़ा मजबूत भी हो जाता है, हृदय दर में कमी भी आती है, ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ती है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राइट है, उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक, more than one of the above right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र तल से दो हज़ार फीट ऊपर स्थित स्थान पर खिलाड़ी के प्रदर्शन पर क्यों प्रभाव पड़ता है? What does a player's performance get affected at a place situated दो हज़ार फीट, two thousand feet level? दोस्तों, जैसा कि जानते हैं, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं हमारा ऑक्सीजन लेवल कम होता जाता है एंड गुरुत्वाकर्षण शक्ति भी, सेंटर ग्रेविटी पॉइंट भी कम होता जाता है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी के कारण और गुरुत्वाकर्षण बल की कमी के कारण आपका जो है प्रदर्शन पर प्रभाव पड़ता है। तो ए और बी आपका राइट है, सी गलत है। तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, पाँच किलोमीटर साइकिल चलाने से क्या विकसित होता है? What the cycling five kilometre develop. जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि दो किलोमीटर दो मिनट से जो भी ज़्यादा क्रियाएं होती हैं और लगातार होती हैं ज़्यादा समय की, वो हमारा एंडोरेंस में काउंट होते हैं। तो यहाँ पे जो पाँच किलोमीटर जो साइकिल चलाने की प्रक्रिया है, इससे हमारा एंडोरेंस यानी कि सहनशीलता डेवलप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि भाले को किस कोण पर फेंका जाए जिससे वह अधिक दूरी तय करे। At what angle should a javelin be thrown so that it covers a greater distance. दोस्तों जैसा कि जो है किसी भी चीज़ को किस एंगल पर फेंका जाए ये प्रोजेक्टाइल के अंतर्गत आता है। जैसा कि किनसियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स के Playlist में मैंने स्पष्ट बताया हुआ है कि javelin throw, shot put, discus आदि को इस कोण पर, इस एंगल पर फेंका जाए कि वह अधिकतम दूरी तय करे। इसका ज्ञान हमें प्रोजेक्टाइल यानी प्रक्षेपण के अंतर्गत होता है। यानी किसी वस्तु को यदि चालीस अंश के कोण पर फेंका जाता है तो वह अधिकतम दूरी तय करती है। यदि नब्बे अंश के कोण पर फेंका जाता है तो कोई भी दूरी तय नहीं करती, अर्थात प्रक्षेपण शून्य होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक व्यक्ति की प्रति मिनट में श्वास दर औसतन कितनी होती है? What is the average breathing rate of a person in one minute. जैसा कि अभी जस्ट बताई हूँ, प्रति मिनट श्वास दर जो होती है बारह से बीस बार होती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। ठीक है, बारह से बीस बार होती है। एंड जब हम एक्सरसाइज करते हैं, कोई अभ्यास करते हैं, उस टाइम चालीस से पचास बार हो जाती है। जब हम अभ्यस्त हो जाते हैं डेली बेसिस पे तो आठ से दस बार हो जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंद और तीव्र विधि संबंधित है, variable pace method are related to. तो जैसा कि जानते हैं यह संबंधित है दोस्तों सहनशीलता से, याद रखिएगा क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। वेरिएबल पेस मेथड किससे रिलेटेड है दोस्तों, यानी मंद और तीव्र विधि, तो यह रिलेटेड है सहनशीलता से। जैसा कि आप जानते हैं जो सहनशीलता यानी एंडोरेंस डेवलप करने की चार विधियां हैं, continuous method, interval method, repetition method and competition method. इसमें से कंटिन्यूअस मेथड्स के अंतर्गत slow continuous, fast continuous, fartlek method, variable pace method आता है। यहाँ पे वेरिएबल पेस मेथड क्या करता है, सहनशीलता डेवलप करता है। जितने भी मैंने नाम बताया सभी सहनशीलता यानी एंडोरेंस को डेवलप करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रैक में दौड़ किस दिशा में होती है? तो दोस्तों ट्रैक में दौड़ जो है किस दिशा में होती है? तो यह घड़ी की विपरीत दिशा में बाईं ओर होती है। जैसा कि आप जानते हैं दौड़ते समय आप एकाएक बाईं तरफ मुड़ जाते हैं, यानी कि एक मैग्नस प्रभाव भी होता है, चुंबकीय प्रभाव जो किसी वस्तु के बगल में कार्य करता है, जिसके कारण वस्तु एकाएक मुड़ जाती है। इसके कारण ही फुटबॉल खिलाड़ी कॉर्नर से कॉर्नर किक लेने पर फुटबॉल की गेंद को गोल पोस्ट में चली जाती है, इसे वस्तु के केंद्र के बाईं तरफ मारते हैं, तो इसका भी एक प्रभाव होता है। ये तो गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण भी ऐसा होता है कि हम बाईं तरफ, बाईं दिशा की तरफ घड़ी की विपरीत दिशा में घूमते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ है, हवा का वेग किससे मापा जाता है? What is use to measure that the velocity of wind. तो हवा का वेग दोस्तों विंड गेज से मापा जाता है, ठीक है। विंड गेज से हवा का वेग और विंड वांड गेज से हवा की दिशा मापा जाता है और प्रेशर गेज से खेलों के उपकरण में हवा का दाब मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, योग की राष्ट्रीय संस्था निम्न शहर में स्थित है। National Institute of Yoga is located in which in which of the following city. तो किस सिटी में योग की राष्ट्रीय संस्थान स्थित है? योग की राष्ट्रीय संस्थान का नाम है मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान, जो नई दिल्ली में स्थित है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस है कि निम्न योग मन की चंचलता को समाप्त कर इच्छाओं को नियंत्रित करना सिखाता है। Which of the following yoga teachers teaches to control desires by ending the mind. तो दोस्तों मन की चंचलता को समाप्त कर इच्छाओं को नियंत्रित करना सिखाता है राजयोग। कौन सिखाता है? राजयोग सिखाता है। जैसे योग के कई प्रकार हैं, कर्मयोग, ज्ञान योग, हठ योग, राजयोग, मंत्र योग, लय योग, भक्ति योग। इसमें से राजयोग क्या करता है? मन के जागरण तथा ज्ञान केंद्रों को जगाने का योग होता है। जैसे कि महर्षि पतंजलि ने राजयोग के ही बारे में उन्होंने बताया है, जिसमें से अष्टांग योग के बारे में उन्होंने बताया है, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, धारणा, ध्यान, समाधि। तो राजयोग में क्या होता है? मन की चंचलता को दूर कर इच्छाओं को नियंत्रित करना सिखाया जाता है। और ज्ञान योग में ज्ञान और विवेक का योग होता है। लेकिन हठ योग ज़्यादातर पूछा जाता है। हठ योग में शारीरिक और मानसिक शुद्धि प्राप्त करने वाला योग होता है, ठीक है। अब मंत्र योग में क्षण कंपन का प्रयोग करते हुए मन को स्वतंत्र करने का योग है। लय योग में व्यक्तित्व को जानते हुए विलय करने का योग है। और भक्ति योग में सघन भक्ति करने का योग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय शारीरिक शिक्षा में ड्रिल को अनिवार्य विषय किसने बनाया? तो दोस्तों भारतीय शारीरिक शिक्षा में ड्रिल को अनिवार्य विषय अंग्रेजों द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, YMCA college of physical education की स्थापना किसने की? Who established YMCA college of physical education? दोस्तों आप सबको पता है कि 1920 में हैरी क्रोबक ने भारत में चेन्नई मद्रास में YMCA college of physical education की स्थापना की, लेकिन वाईएमसीए का सबसे पहले बार स्थापना विश्व में कहा जाए तो इंग्लैंड में 6 जून 1844 को जॉर्ज विलियम के द्वारा किया गया। उसके बाद अमेरिका में अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में किया गया। फिर उसके बाद अमेरिका से ही आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक के द्वारा YMCA college of physical education की स्थापना 1920 में चेन्नई मद्रास में हुआ और भारत का भारत का प्रथम शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय भी ये कहलाता है। भारत का प्रथम शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय कहेगा तो YMCA college of physical education है और भारत का प्रथम राष्ट्रीय प्रशिक्षण विद्यालय कहेगा तो एल एन सी पी ग्वालियर है, याद रखिएगा, राष्ट्रीय शब्द लगा देगा तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीन बोन किसे कहा जाता है? What is called shin shin bone? तो दोस्तों सीन बोन जो है टिबिया हड्डी को कहा जाता है। टिबिया हड्डी के ऊपरी भाग को सीन बोला जाता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो चोट लगती है उसको एंटीरियर लेग पेन बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि सीन पे एंटीरियर लेग पेन को सीन पेन, सीन स्प्लिंट भी बोला जाता है। जो टिबिया हड्डी के ऊपरी भाग में लगती है उसको सीन एंटीरियर लेग पेन या सीन पेन या सीन स्प्लिंट भी कहा जाता है। जब यहाँ पे जो चोट लगती है खिलाड़ी के अनुकूलन में न रहने के कारण, नए जूते खेल पहनने के कारण, नए खेल खेलने के कारण, मैदान की सतह कठोर या प्रशिक्षण की इंटेंसिटी अधिक होने के कारण होता है। इस चोट में पैर की टिबिया हड्डी के पास स्थित टिबियोलिस में दर्द का आभास होता है तथा एंटीरियर पोस्टीरियर टिबिया पेशी में सूजन तथा दर्द बना रहता है। तो यहाँ पे टिबिया हड्डी को सीन बोन भी कहा जाता है। यहाँ पे जो चोट लगती है उसको एंटीरियर लेग पेन या सीन पेन या सीन स्प्लिंट भी कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस देश में शारीरिक शिक्षा को स्वर्ण युग के रूप में महसूस किया गया? In which country physical education experienced its golden age? तो दोस्तों ये आप सबको जानते हैं कि ये जो शुरुआत हुआ है प्राचीन ग्रीस से सबसे ज़्यादा हुआ है, तो वहीं उसको स्वर्ण युग के रूप में महसूस किया गया।
ग्रीस यानी यूनान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कौन सा संगठन प्रत्येक देश में ओलंपिक आंदोलन को नेतृत्व प्रदान करता है? Which organisation provides leadership to the Olympic movements in. तो दोस्तों जैसा कि जानते हैं प्रत्येक देश का अपना राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी होता है, जैसे भारत देश में आईओए है, इंडियन ओलंपिक जो है समिति, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, भारतीय ओलंपिक संघ, उसी तरह हर देश में अपना अपना होता है, जिससे एनओसी यानी कि नेशनल ओलंपिक कमेटी जो है वह नेतृत्व प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक सिंबल की रूपरेखा किसने तैयार की? Who design the Olympic symbol. Olympic symbol यानी ओलंपिक का प्रतीक चिन्ह जो तिरंगा झंडा है उसको किसने उसका रूपरेखा तैयार किया था? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा भी था, तो उसका रूपरेखा तैयार किया था बैरन कुबर्टिन ने। ठीक है, बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने उसको 1913 में बनाया था। ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, लेकिन ऑप्शन में कहीं 1913 नहीं था, तो वहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आपका आंसर होगा। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है। ओलंपिक सिंबल को तैयार किया था, ओलंपिक झंडा को तैयार किया था प्रतीक चिन्ह के रूप में 1913 में। रूपरेखा तो कौन तैयार किया था? बैरन पियरे डी कुबर्टिन। यहाँ पे कोई ऑप्शन में बैरन पियरे डी कुबर्टिन नहीं है, तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाएगा। उपरोक्त में से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नन ऑफ द एबव. और ओलंपिक झंडे को सबसे पहले फहराया गया 1920 एंटवर्प बेल्जियम में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि ओलंपिक मशाल की अवधारणा किसने दी? Who gave the concept of Olympic मशाल। तो दोस्तों आप सबको पता है, सबसे पहले ओलंपिक मशाल जो है जलाया गया था उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में के ज्वाला स्टेडियम में। ठीक है, खेलों के प्रारंभ होने का प्रतीक चिन्ह होता है। सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉलैंड में ज्वाला स्टेडियम में मुख्य द्वार पर जलाई गई थी। प्रथम बार आधिकारिक तौर पर जलाया गया था 1936 बर्लिन ओलंपिक में, जिसका सुझाव दिया था कार्ल डाइम ने। तो ओलंपिक मशाल की अवधारणा किसने दिया था? तो कार्ल डाइम ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह है, किस ओलंपिक का पहली बार दूरदर्शन पर सीधा प्रसारण हुआ? Which Olympic was telecast live on Doordarshan for the first time? तो वो था दोस्तों 1936 बर्लिन ओलंपिक।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्न में से कौन कंकाल पेशियों को अस्थियों से संलग्न करता है? Which of the following attach skeletal muscles to bone. तो दोस्तों इसका आंसर आप क्वेश्चन पढ़ते ही दे दिए होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका टेंडन। जैसा कि आप जानते हैं कि जो टेंडन होता है कंकाल मांसपेशियों को यानी स्केलेटल मसल्स को हमारे अस्थियों से जोड़ता है, जबकि लिगामेंट जो होता है दो अस्थियों को जोड़ों पर जोड़ता है। जो लिगामेंट की चोट होती है उसको स्प्रेन यानी मोच कहते हैं, जो टेंडन और मसल्स की चोट होती है उसको स्ट्रेन यानी खिंचाव कहते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों में महिला प्रतिभागी को औपचारिक रूप से शामिल किया गया। When were women participate formally include in the Olympic game. तो दोस्तों औपचारिक रूप से सम्मिलित किया गया 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में, लेकिन आधिकारिक रूप से सम्मिलित किया गया 1900 में। इसलिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर्वप्रथम महिलाओं को ओलंपिक में कब शामिल किया गया, तो 1900 पेरिस फ्रांस में, याद रखिएगा। तो औपचारिक रूप से पूछेगा, अनआधिकारिक तौर से तब 1912 होगा, ठीक है। तो दोनों में अंतर समझिएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में 20 MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, जो भी कमियां होंगी उसे भी बताइए, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।